आज के इस वीडियो में हम बहुत इंपॉर्टेंट सेंटेंसेस सीखेंगे और ये सेंटेंसेस अमूमन आपके न्यूज़पेपर में यूज़ होते हैं। इन्हें बनाने के दो तरीके हैं, एक सिंपल वे है, एक एडवांस structure है। दोनों तरीके से हम बनाएंगे, फिर आपकी मर्ज़ी है आप जो फॉलो करें। देखें, अगर आप ऐसे कहते हो ऐसा Mana jata है या ऐसा समझा जाता है, ऐसा यकीन किया जाता है कि वो एक अच्छा इंसान है। अब यहाँ ये जो सेंटेंस है ना, ऐसा Mana jata है, ऐसा समझा जाता है, ऐसा यकीन किया जाता है, नॉर्मली हम इसके लिए यूज़ करते हैं it is believed that, it is believed that, और उसके बाद जो भी आगे सेंटेंस है उसे हम बता देते हैं। जैसे कि वो एक अच्छा इंसान है तो आप कहोगे he is a good person, it is believed that he is a good person. लेकिन अगर आपको ये एडवांस structure में बोलना हो तब आप it is believed that ये यूज़ नहीं करते, बल्कि आप सब्जेक्ट यूज़ करते हैं, फिर इज़ एम आर यूज़ करते हैं, फिर believed to be, believed to be और फिर ऑब्जेक्ट आता है। टू बी इसलिए आ रहा है यहाँ पर कि आप किसी पर्सन, प्लेस या किसी भी चीज़ के ये बताते हो कि वो कैसी है, इसलिए हम Believed to के बाद बी यूज़ करते हैं। तो अब आपकी मर्ज़ी है, आप चाहे सिंपल structure यूज़ कर लें या चाहे ये एडवांस structure यूज़ करें, सब्जेक्ट, फिर इज़ एम आर, फिर उसके बाद Believed to be और फिर ऑब्जेक्ट। यही सेंटेंस देखें, ऐसा Mana jata है कि वो एक अच्छा इंसान है। अब वो एक अच्छा इंसान है तो ही आ जाएगा, ही आप स्टार्ट में लाओगे, फिर इज़ लगाओगे, he is, फिर आएगा believed to be, he is believed to be a good person. आप दोनों तरीके से बोल सकते हो, it is believed that he is a good person, या एडवांस इंग्लिश में बोलो he is believed to be a good person, he is believed to be a good person. बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, ईजी है। सब्जेक्ट के बाद इज एम आर के बाद Believed to be और फिर उसके बाद आपका ऑब्जेक्ट आ जाएगा। एक और सेंटेंस देखें, ऐसा समझा जाता है, यकीन किया जाता है कि वो एक जालिम इंसान है, ठीक है, उसे एक जालिम इंसान Mana jata है। तो इसके लिए आप दोनों तरीके यूज़ कर सकते हो, it is believed that he is a cruel person, he is a cruel man, ठीक है, या आप ऐसे भी कह सकते हो he is believed to be a cruel man. He लगाएं फिर इज आ जाएगा, फिर Believed to be आएगा, फिर अ क्रूल मैन, जालिम इंसान, ठीक है, he is believed to be a cruel man. एक और सेंटेंस देखें, ऐसा यकीन किया जाता है, समझा जाता है कि ये जगह आसेब ज़दा है, यानी इस जगह को आसेब ज़दा Mana jata है। तो सिंपल वे में हम कहेंगे it is believed that this place is haunted, और एडवांस में हम कहेंगे it is believed to be a haunted place. It लगाएं प्लेस के लिए, फिर इज आएगा, फिर Believed to be आएगा, फिर आ जाएगा a haunted place. It is believed to be a haunted place. एक और सेंटेंस देखें, ऐसा Mana jata है, यकीन किया जाता है कि ये दुकान बहुत महंगी है, यानी इस दुकान को बहुत महंगा समझा जाता है, इस दुकान को बहुत महंगा Mana jata है। तो सिंपल वे में हम कहेंगे it is believed that this shop is very expensive, और एडवांस वे में हम कहेंगे it is believed to be an expensive shop. It आ गया, फिर इज आएगा, फिर Believed to be आएगा, फिर an expensive shop. It is believed to be an expensive shop. एक लास्ट सेंटेंस देखें, ऐसा यकीन किया जाता है, Mana jata है कि वो एक नरम मिजाज खातून है, यानी उस खातून को ना नरम मिजाज समझा जाता है, नरम मिजाज Mana jata है। तो हम कहेंगे it is believed that she is a kind woman या she is a kind lady.
और एडवांस वे में हम कहेंगे she is believed to be a kind lady. She आ गया क्योंकि लेडी है, फिर इज़ आएगा, शी इज़, फिर believed to be, she is believed to be a kind woman या a kind lady, she is believed to be a kind lady. तो अब आपने जब भी कहीं पे इस तरह से सुन लिया या इस तरह से पढ़ लिया कि she is believed to be a kind lady, आप फ़ौरन समझ जाइए कि ऐसा यकीन किया जाता है, ऐसा Mana jata he, ऐसा समझा जाता है कि वो एक नरम मिजाज खातून है। इसका सेंस ये निकलेगा, उर्दू में इस तरह के मीनिंग्स बनेंगे। ठीक है, उस औरत को नरम मिजाज समझा जाता है, नरम मिजाज Mana jata he. और इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं it is believed that she is a kind lady. दोनों तरीके हैं आपके पास, जैसे चाहें आप यूज़ करें। एडवांस वे में यूज़ करें तो ज़्यादा अच्छा है। और कहीं किसी बुक में लिखा हुआ देखें या किसी न्यूज़पेपर में लिखा हुआ देखें या न्यूज़ में सुनें कि आप सब्जेक्ट के बाद इज़ एम आर और फिर बिलीव्ड, फिर टू बी और फिर आपका जो भी एडजेक्टिव आ रहा हो, जो भी ऑब्जेक्ट आ रहा हो वो आए, तो कंफ्यूज नहीं होना, इसके मीनिंग समझ लेना है आपने। तो प्रैक्टिस कीजिए, सेंटेंसेस बनाइए, कमेंट बॉक्स में सेंटेंसेस शेयर कीजिए। Keep staying with us. Thanks for watching.